अब सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे यह जो मैंने इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे रखी हैं इसको आपको अपनी हथेली से नाप के बताना हैं कौन सी चीज बड़ी है और कौन सी चीज छोटी है तो सबसे पहले अंकुष तुम तरो बिटा पहले नाप के तो दिखाओ यह चोटी है और दूसरी यह बड़ी है ठीक है अब आगे आओ इधर आओ यहाँ पर दो डिब्बे रखें इनको नापो ज़रा हतेली से अपने पास लेलो डिब्बों को यह चोटा यह बड़ा है ठीक है चलो अभी ज़रा इन बोतलों को नापो कैसे पता पहले उसे नापो तो सही यह चोटी है यह बड़ी है और यह जो पंप रखा है इसको नापो किससे बड़ा है यह नीली वाली बोतल को नापो और उसको नापो हथेली से नापना है लेकिन यह बड़ी है अच्छा ठीक है चलो अब रोहित तुम नाप के दिखाओ ज़रा यह दो बोतले नापो एक यह वाली बोतल और एक यह वाली बोतल नाप चोटी है अच्छा ठीक है अब यह किताबे और कॉपी ज़रा नापके दिखाओ मुझे हथेली से और कैसे पता कैसे पता क्योंकि उसमें एक हथेली के बराबर है वो एक हथेली से बड़ी है ठीक है अच्छा अब इन डिबो को तुम भी ज़रा नापके दिखाओ देखो ज़रा अंकुष ने सही बताया है कि गलत बताया है यह चोटी है यह बड़ी है ठीक है चलो वेरी गुड ताली बजाओ श्वेब आप तो माओ बेटा ज़रा इन डिबो को नापो बड़े वाले को तो नापा ही नहीं बड़े वाले को भी नापके दिखाओ ठीक है सानिय तुमाओ यह नीली वाली बोतल को और वो लाल धक्कन वाली बोतल को नापके दिखाओ इधार बोतलो को नापो बेटा बोतल कहां है नापो इसे ठीक है और उस वाली बोतल को नापो कौन सी वाली बोतल बड़ी है और छोटी है ये छोटी है और बड़ी कौन सी है ये तो सबसे बड़ी है चलो दिलशाथ तुम अपनी कौपी नापके दिखाओ हतेली से अच्छा ये बड़े है अच्छा चलो रागनी तूं करके दिखाओ अच्छा नहीं तुम इसको नापो चलो इस पंप को नापो और वो वाले काले वाले डिब्बी को नाप के दिखाओ चलो आओ ये बड़ा है चलो कोई बात नहीं चलो ताली बजाएंगे सब लोग तो अब सबको पता चल गया कि हम लोग हतेली से भी नाप सकते हैं और नाप के पता लगा सकते हैं कि कौनसी चीज बड़ी है और कौनसी चीज छोटी है वेरी गुड